दोस्तों, आज की इस कहानी में एक भांजे को अपनी मामी से प्यार हो जाता है और इसके पश्चात जो उसकी मामी होती है वो अपने प्रेमी से अपने ही पति की हत्या करा देती है। हेलो नमस्कार साथियों, मैं केशव सैनी आपके सामने एक नई स्टोरी लेकर आया हूँ। दोस्तों, आज की जो कहानी है वो है Indore की। मध्य प्रदेश में एक ज़िला पड़ता है Indore और उस ज़िले में एक थाना पड़ता है द्वारकापुरी और उस थाना क्षेत्र में एक नगर पड़ता है बिंदु नगर। उस नगर का रहने वाला एक व्यक्ति होता है जिस व्यक्ति का नाम रूप सिंह होता है। दोस्तों, जो रूप सिंह होते हैं उनकी आयु लगभग तीस या पैंतीस साल के लगभग में होती है। दोस्तों, उनकी जो पत्नी होती है उनकी पत्नी का नाम Pooja होता है, जिसकी आयु लगभग तीस या बत्तीस साल के बीच में होती है। दोस्तों, जो रूप सिंह होते हैं वो रिजाई गद्दा बेचने का व्यवसाय किया करते थे। दोस्तों, इस घटना से लगभग दो या तीन महीने पहले उनका एक भांजा होता है जिसका नाम होता है शिवम, जिसकी आयु लगभग बाईस वर्ष होती है। दोस्तों, वो उनके घर पर घूमने के लिए आता है। इसी बीच दोस्तों वो उनके घर पर एक या डेढ़ महीने रुकता है और इसी बीच उसका अपनी मामी के साथ प्रेम प्रसंग शुरू हो जाता है। दोस्तों, इसके पश्चात वो अपने घर पर चला जाता है और उनका जो प्रेम प्रसंग है वो फिर भी जारी रहता है। दोस्तों, जब इसके बारे में जो उसके पति होते हैं, जो उसके मामा होते हैं, जिसका नाम होता है रूप सिंह, उनको पता चलता है तो वो अपनी पत्नी को डांटते हैं और समझाते हैं, मगर उनकी जो पत्नी होती है वो नहीं मानती है। उनकी पत्नी को ये बात काफ़ी बुरी लगती है क्योंकि वो उनके प्रेम प्रसंग के बीच में बाधक बन रहे थे। दोस्तों, इसके पश्चात भी जो उनकी पत्नी होती है वो चोरी चुपके अपने प्रेमी से बात किया करते थे। दोस्तों, इसी बात को लेकर आए दिन जो रूप सिंह होते हैं वो झगड़ा किया करते थे। दोस्तों, वो इन झगड़ों से जो उनकी पत्नी होती है वो परेशान हो जाती है, वो अपने प्रेमी से अपने पति को रास्ते से हटाने के लिए कहती है, क्योंकि उसका जो पति होता है वो उनके प्रेम प्रसंग के बीच में बाधक बन रहा था। दोस्तों, जब वो अपने प्रेमी से बात करती है, जो उसका प्रेमी होता है वो उसकी बात को मान लेता है और इसके पश्चात वो चार अन्य साथियों को शामिल कर लेता है। दोस्तों, वो उन साथियों को कुछ लालच देता है, कुछ पैसों का लालच देता है और लालच के चक्कर में जो उसके साथी होते हैं वो मान जाते हैं और इसके पश्चात वो पांचों मिलकर वो पांचों मिलकर जो रूप सिंह होते हैं उनको मारने की प्लानिंग बनाते हैं। दोस्तों, इस प्लान में जो रूप सिंह की पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, वो भी उनका पूरा पूरा साथ देती है, क्योंकि Pooja ही तो उसकी हत्या कराती है अपने पति की, इसी कारणवश वो भी उनका पूरा साथ देती है। दोस्तों, प्लानिंग के अनुसार तो प्लानिंग के अनुसार चौदह फरवरी सन दो हज़ार चौबीस को शाम को खाना खाने के पश्चात जो रूप सिंह होते हैं वो सो जाते हैं। दोस्तों, वो जैसे ही सोते हैं, इसके पश्चात जो उनकी पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, वो अपने प्रेमी को फ़ोन करती है और कहती है कि मेरे जो पति हैं वो अब सो चुके हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो उसका प्रेमी होता है वो अपने जो तीन चार आरोपी होते हैं, जो उसके साथीगण होते हैं, उनमें से तीन साथियों को उनके घर पर भेज देता है और अपने साथ एक साथी को रखता है। दोस्तों, वो तीनों साथी उनके घर पर पहुंच जाते हैं।
दोस्तों, जो उनकी पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, वो दरवाज़ा खोलती है और उनको घर के अंदर ले जाती है। इसके पश्चात वो उनको जो तीन आरोपी होते हैं उनको उस कमरे में ले जाती है जिसमें उसके पति सो रहे थे। दोस्तों, वहाँ पर जाने के पश्चात जो उसके पति होते हैं वो उस समय घुर्राटे में सो रहे थे, क्योंकि रात का लगभग 10 या 11 बजे का समय होता है। उस समय उनको अच्छी तरह से नींद आ रही थी, तो वो पहुंचने के पश्चात तकिया से उनका मुंह दबा लेते हैं। दोस्तों, इतने में ही उनका एक पाँच साल का लड़का होता है, पाँच या छः साल का लड़का होता है, उसकी आंख खुल जाती है। दोस्तों, जैसे ही आंखें खुलती हैं तो उनकी जो पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, Pooja अपने बेटे को दूसरे कमरे में ले जाती है। दोस्तों, इसके पश्चात वो तीनों आरोपी मिलकर जो उसका पति होता है जिसका नाम होता है रूप सिंह, रूप सिंह की पत्थर से पीट पीट कर हत्या कर देते हैं। हत्या करने के पश्चात वो उसके सबको एक प्लास्टिक के बोरे में भर लेते हैं। दोस्तों, एक जो गद्दा होता है वो उनके खून में सन जाता है, तो वो उस गद्दे को भी उस प्लास्टिक के बोरे में रख लेते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो मृतक की पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, वो घर से बाहर जाती है और रास्ते में देख कर आती है कि कोई व्यक्ति आ तो नहीं रहा है। दोस्तों, इसके पश्चात वो जो मृतक की स्कूटरी होती है उसको लेकर और जो उसका शव होता है उस पर लेकर चले जाते हैं और वहाँ से कुछ दूरी पर ही एक पुलिया पड़ती है और उस पुलिया के पास में ही उसके शव को डाल देते हैं और पास में ही जो स्कूटरी होती है उसको खड़ा कर देते हैं, जिससे कि किसी भी व्यक्ति को ये लगे कि उनका एक्सीडेंट हुआ है। दोस्तों, वो जो स्कूटरी होती है उसको भी वहाँ पर गिरा देते हैं। दोस्तों, इसके पश्चात जो खून से सना हुआ गद्दा होता है वो उसको भी किसी अन्य जगह छुपा देते हैं। इसके पश्चात वो वहाँ से फरार हो जाते हैं। दोस्तों, जो शिवम होता है वो एक अन्य आरोपी के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिलाता है। दोस्तों, वो जो Pooja होती है, Pooja को वीडियो कॉल करता है और उसके माध्यम से वो जैसे जैसे निर्देश करता है, जो Pooja होती है वो उन आरोपियों से इस तरह से ही कराती है। दोस्तों, इसके पश्चात जो आरोपी होते हैं वो वहाँ से फरार हो जाते हैं। दोस्तों, इस पूरे घटनाक्रम को जो शिवम होता है वो अपनी आंखों के सामने वीडियो कॉल के माध्यम से कराता है और इसके पश्चात वो पांचों आरोपी खाटू श्याम जाने का प्लान बनाते हैं। इसके पश्चात 16 फरवरी सन 2024 की सुबह कुछ लोग एक जो नगर पड़ता है बिंदु नगर, उस क्षेत्र में एक पुलिया पड़ती है, वहाँ से कुछ लोग गुजर रहे थे। दोस्तों, उन व्यक्तियों को एक व्यक्ति का शव दिखाई देता है। इसके पश्चात जब उनको शव दिखाई देता है और वो देखते हैं तो उस व्यक्ति का शव मृत होता है। दोस्तों, इसके पश्चात वो लोग पुलिस को सूचना देते हैं। सूचना मिलने के पश्चात जो पुलिस होती है वो मौके पर पहुंच जाती है। दोस्तों, जो पुलिस पहुंचती है वो Indore थाने की पुलिस वहां पर पहुंच जाती है। पहुंचने के पश्चात जो पुलिस होती है वो उसके सबको बरामद कर लेती है और बरामद करने के पश्चात जो वहाँ पर अड़ोस पड़ोस के लोग होते हैं उससे पूछताछ करती है, तो जिसके पश्चात पता चलता है कि उस व्यक्ति का नाम रूप सिंह होता है।
दोस्तों, इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो रूप सिंह के परिवार वालों को इसकी सूचना देती है। दोस्तों, सूचना देने के पश्चात जो परिवार वाले लोग होते हैं वो वहाँ पर पहुँच जाते हैं और पहुँचने के पश्चात जो पुलिस होती है वो रूप सिंह के सबको पोस्टमार्टम के लिए भेज देती है। इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो मृतक के परिवार वालों से पूछताछ करती है। दोस्तों, जो मृतक की पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, Pooja से पुलिस पूछताछ करती है। तो Pooja बताती है कि जो मेरे पति हैं वो रात के लगभग 11 बजे के समय वो बाहर कूड़ा डालने के लिए जाते हैं, लेकिन इसके पश्चात वो घर पर वापस नहीं आते हैं। दोस्तों, इसी बीच <coughs> उनका एक लड़का होता है जिसकी आयु लगभग पाँच या छः वर्ष होती है, तो वो कहता है कि मैं उस घटना के समय घर पर मौजूद था, मगर मेरी जो मम्मी है वो मुझे दूसरे कमरे में ले जाती है। वो बताता है कि कई दिन से मेरे मम्मी और पापा में दोनों में किसी बात को लेकर आपस में लड़ाई चल रही थी। दोस्तों, यहीं पर जो पुलिस होती है, पुलिस को मृतक की जो पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja, उस पर शक हो जाता है। दोस्तों, इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो मृतक की पत्नी जिसका नाम होता है Pooja, Pooja का फ़ोन लेती है और उसकी जो कॉल डिटेल होती है उसे चेक करती है, व्हाट्सअप चैट चेक करती है, तो उसमें पता चलता है कि उसकी अंतिम बार कई बार जो शिवम होता है, जो रूप सिंह का भांजा होता है, उसके साथ वीडियो कॉल बात हुई थी। दोस्तों, पुलिस को यहीं पर शक हो जाता है। पुलिस शक के आधार पर जो शिवम होता है, जो उनका भांजा होता है जिसकी आयु लगभग बाईस वर्ष होती है, जिसकी आयु लगभग बाईस वर्ष होती है, उसको गिरफ्तार कर लेते हैं और गिरफ्तार करने के पश्चात पुलिस उससे पूछताछ करती है। दोस्तों, जब पुलिस उससे पूछताछ करती है तो वो पहले उधर उधर की बातें करता है और जब पुलिस उससे सख्ती से पूछताछ करती है तो वो इस, वो इस जुर्म को कबूल कर लेता है और पूरी कहानी के बारे में बताता है। दोस्तों, इसके पश्चात जो पुलिस होती है वो उसके साथ जो चार आरोपी होते हैं उसको भी गिरफ्तार कर लेती है और जो उसकी पत्नी होती है, जो उसकी प्रेमिका होती है जिसका नाम होता है Pooja, उसको भी गिरफ्तार कर लेती है। गिरफ्तार करने के पश्चात जो पुलिस है वो उनसे पूछताछ करती है तो वो भी इस जुर्म को कबूल कर लेते हैं और पूरी कहानी के बारे में बताते हैं। एडिशनल डीसीपी अभिनव विश्वकर्मा ने बताया है कि पुलिस ने 24 घंटे के अंदर इस केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने, पुलिस ने 17 फरवरी सन 2024 को इस केस का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें एक मृतक की जो पत्नी होती है जिसका नाम होता है Pooja और एक उसका प्रेमी जिसका नाम होता है शिवम और उसके चार अन्य आरोपी होते हैं जिसको उसने पैसे का लालच देकर बुलाया था। दोस्तों, इन सभी छह आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और इनके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। दोस्तों, आज की कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को भी परेशान करना नहीं है, सिर्फ आपको जागरूक करना है कि आज हमारे देश में किस तरह का माहौल चल रहा है। दोस्तों, इस कहानी में एक भांजे ने अपने ही मामा का कत्ल करा दिया। कहने का मतलब ये कि दोस्तों, उस भांजे को अपनी ही मामी से प्यार हो जाता है और इसके पश्चात वो अपनी मामी के साथ मिलकर अपने ही मामा का कत्ल कर देता है। दोस्तों, इस व्यक्ति के लिए, इस भांजे के लिए एक comment, एक comment जरूर करें। दोस्तों, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। दोस्तों, आज की कहानी जो ये कहानी है, इस कहानी को हमने पढ़कर तैयार किया है नई दुनिया न्यूज़, लल्लू राम न्यूज़ और आज तक न्यूज़ और एनपीजे न्यूज़ और अमर उजाला न्यूज़ और हिंदी न्यूज़ एटीन और अग्निबाण न्यूज़। इन सभी न्यूज़ से पढ़कर इस कहानी को तैयार किया है, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, आप सभी लोग स्वस्थ रहें और मस्त रहें। अगर दोस्तों आपके क्षेत्र में भी इस तरह की कोई घटना होती है तो आप उस कहानी को लिखकर हमारी जो जीमेल आईडी है वो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप उस पर सेंड कर सकते हैं। दोस्तों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट कहानी के साथ, बने रहिएगा हमारे चैनल पर। धन्यवाद।